Welcome back दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष एक नई नोटिफिकेशन लेकर आ चुका हूं। आईआईटी की तरफ से नर्स की भर्ती निकाली गई है, बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी है, सरकारी नौकरी है। सैलरी आपको अधिकतम दो लाख रुपए मिलने वाली है। बहुत ही अच्छी नौकरी है, बिल्कुल परमानेंट है। पूरी जानकारी देंगे। ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है, यहाँ पे नोटिफिकेशन देख सकते हैं, जिसे आप लोग ऑनलाइन 15 जनवरी 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। इसमें स्टाफ नर्स के लिए laboratory technician, junior technician, junior technician में बीटेक, डिप्लोमा इंजीनियरिंग वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों वैकेंसी जो है नॉन टीचिंग की वैकेंसी है, बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है, सभी राज्यों के लिए भर्ती निकाली गई है। दूसरे स्टेट वाले फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए और जल्दी से Job India को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। बहुत ही बड़ी खुशखबरी। चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर, ऑफिशियली वेबसाइट पर। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो है ऑफिशियली वेबसाइट ओपन कर रखी है। ये है ऑफिशियली वेबसाइट जिसमें ये वैकेंसी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, परमानेंट वैकेंसी है। कुछ वैकेंसी डेपुटेशन पे रखी गई है और यहाँ पे नीचे आप लोग देख सकते हैं डायरेक्ट वैकेंसी, जिसमें स्टाफ नर्स की वैकेंसी देख सकते हैं, डायरेक्ट वैकेंसी है, जिसे आप लोग 16 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आप लोग क्लिक करके नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं और क्लिक here पे डाउनलोड करके अप्लाई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है अलग अलग वैकेंसी है। कुछ वैकेंसी संविदा पर रखी गई है, कंट्रैक्चुअल पोजीशन की वैकेंसी तीन देख सकते हैं, junior technician, junior laboratory assistant और जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी जो है यह संविदा पर है, कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसी है। ऊपर जो वैकेंसी देख सकते हैं डायरेक्ट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ये जो है परमानेंट वैकेंसी है। चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर, सारी जानकारी देंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। तो नीचे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक वैकेंसी है प्रिंसिपल नेटवर्क इंजीनियर, एक वैकेंसी है जिसमें लेवल ट्वेल्व के अंतर्गत सैलरी मिलने वाली है। एज लिमिट की बात की जाए तो 56 ईयर्स यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। और ये जो वैकेंसी है डेपुटेशन बेसिस पर रखी गई है। और ये जो नीचे आप लोग वैकेंसी देख सकते हैं ये बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी है, सरकारी नौकरी है। इसमें प्रोग्रामर की वैकेंसी है, नेटवर्क की और सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की वैकेंसी है, सपोर्ट्स ऑफिसर की, प्राइवेट सेक्रेटरी की, सिस्टम मैनेजर की, जूनियर हिंदी ऑफिसर की। और यहाँ पे देखिए स्टाफ नर्स मेल के लिए एक वैकेंसी रखी गई है, ओबीसी में रखी गई है। जी हाँ, ओबीसी में रखी गई है। तो ओबीसी वाले जो हैं, ओबीसी मेल वाले इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ओबीसी कैंडिडेट जो हैं स्टाफ नर्स के लिए एक वैकेंसी है, तो ओबीसी वाले इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, जिसमें लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी मिलने वाली है। एज लिमिट की बात की जाए तो अधिकतम एज जो है थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है। इसमें एस सी एस टी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी और ओबीसी वालों को यहाँ पे तीन वर्ष की छूट मिलने वाली है।
और यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं टोटल जो है ट्वेंटी वैकेंसी रखी गई है। परमानेंट वेब डेवलपर की भी वैकेंसी रखी गई है। और नीचे आप लोग देखिए कंट्रैक्चुअल वैकेंसी है जूनियर टेक्नीशियन के लिए, जिसमें पाँच वैकेंसी रखी गई है। दो साल की यहाँ पे जो है कंट्रैक्चुअल पर रखा जाएगा। दो वैकेंसी है जूनियर टेक्नीशियन के लिए। और इसमें एज लिमिट की बात की जाए थर्टी टू ईयर्स रखी गई है। जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए थर्टी टू एज लिमिट रखी गई है, फोर वैकेंसी है। और जूनियर असिस्टेंट के लिए तीन वैकेंसी है। ये टोटल जो है ट्वेल्व वैकेंसी रखी गई है। तो टोटल बारह वैकेंसी रखी गई है संविदा पर और बीस वैकेंसी परमानेंट सरकारी है। नीचे अगर हम बात कर लें क्राइटेरिया की, एज लिमिट क्राइटेरिया की, जिसमें हम बात करें स्टाफ नर्स के लिए, तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं वेब डेवलपर की है। उसके बाद जो है स्टाफ नर्स के लिए हम अगर देख लें क्वालिफिकेशन, तो ऊपर जो है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी मिलने वाली है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर अधिकतम सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये मिलने वाली है। प्लस आपको यहाँ पे जो है अलाउंस भी दिया जाएगा। एज लिमिट की बात की जाए तो थर्टी फाइव ईयर्स रखी गई है। इसमें अगर आपने जो है जीएनएम कर रखा है, जी हाँ जीएनएम कर रखा है फर्स्ट डिवीजन के साथ सिक्सटी परसेंट प्लस मार्क्स होना चाहिए जीएनएम में। उसके बाद तीन साल का किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या सेंट्रल हॉस्पिटल में या रेपुटेड हॉस्पिटल में तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग जो है स्टाफ नर्स मेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, स्टाफ नर्स मेल के लिए जो है कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। इसमें जीएनएम वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी नर्सिंग अप्लाई नहीं कर सकते। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जूनियर टेक्नीशियन के लिए, जिसमें आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है computer science, civil, mechanical, electrical, electronics से, तो भी आप लोग जूनियर टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। या आपने बी बीटेक कर रखा है तो भी आप लोग जूनियर टेक्नीशियन के लिए पाँच वैकेंसी है, अप्लाई कर सकते हैं। अधिकतम सैलरी उनहत्तर हज़ार सौ रुपये मिलने वाली है। शुरुआत में इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये आपको सैलरी दिए जाएंगे। इसमें जो है आईटीआई वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई वाले, डिप्लोमा इंजीनियरिंग वाले और बीई बीटेक वाले तीनों लोग जो हैं जूनियर टेक्नीशियन के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। जूनियर लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए यहाँ पे बैचलर डिग्री चाहिए और जूनियर असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री चाहिए, तो आप लोग जो है फॉर्म को भर सकते हैं। आज से जो है सोलह दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर सोलह दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर उनतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस है अधिकतम जो है यहाँ पे आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं। आपको जब ऑनलाइन फॉर्म भरोगे, ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद जो है आप लोगों को स्पीड पोस्ट के थ्रू या कोरियर के थ्रू जो है फॉर्म भर के अप्लाई करना है। तो उनतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक जो है उसके पहले आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं और फॉर्म भर के जो है आप लोगों को स्पीड पोस्ट कर देना है कोरियर के द्वारा। तो यहाँ पे जो है आप लोग पंद्रह जनवरी याद रखो, पंद्रह जनवरी तक फॉर्म को भर लेना है। पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक जो है ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद आप लोगों को स्पीड पोस्ट कर देना है या कोरियर कर देना है। अप्लीकेशन फ़ीस जो है पाँच सौ रुपये यहाँ पे लगने वाली है।
तो यहाँ पे जो है आपको एड्रेस दिया गया है और आपको यहाँ पे मेल दी गई है। तो यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं एड्रेस दिया गया है। तो इस एड्रेस पे जो है आप लोगों को यहाँ पे क्या कर देना है, आप लोगों को जो है फॉर्म भर के अप्लाई कर देना है। पहले आपको फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करना है। पाँच सौ रुपये का यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाला है। तो आप जो है इस फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। ऑफिशियली वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है। ये भर्ती जो है Indian Institute of Technology Bhubaneswar से निकाली गई है। भुवनेश्वर उड़ीसा जॉब लोकेशन होने वाला है। नॉन टीचिंग की परमानेंट वैकेंसी निकाली गई है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान भुवनेश्वर की तरफ से जो है निकाली गई है। अब जिसमें यहाँ पे देखिए जिसको अप्लाई करना है स्टाफ नर्स मेल के लिए, तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। 16 दिसंबर से लेकर 15 जनवरी 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। इस पर क्लिक करना है और आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और क्लिक here पे जो करके आप लोग फॉर्म को भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले आपको क्या करना है, पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आप लोग यहाँ पे लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई करने के बाद जो है आप लोग यहाँ पे फॉर्म जो है, फॉर्म सक्सेसफुल जो फॉर्म है उसको आप लोगों को स्पीड पोस्ट कर देना है और उनतीस जनवरी तक जो है पहुँच जाना चाहिए जिस एड्रेस पे भेजना है, ठीक है। तभी आप लोगों का फॉर्म जो है सक्सेसफुल होगा। तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं, इसमें जो है आप लोगों को पहले रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद जो है आप लोगों को लॉगिन कर देना है। इसी तरह से जूनियर टेक्नीशियन का भी करना है। जूनियर टेक्नीशियन का नीचे यहाँ पे देख सकते हैं जूनियर टेक्नीशियन, इस पे जो है आप लोग नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और 15 जनवरी तक जो है फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पर भी जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करना है पहले, उसके बाद जो है फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर देना है। और भी कोई इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहती हो नीचे कमेंट कर सकती हो। इंटरव्यू के बेस पर जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।